Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज का डेट है twenty eighth of September and समय हो रहा है 10:59। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं अपना पोजीशन दिखा दूं आपको। मैं पोजीशन जो है थर्टी थाउजेंड मैंने प्रॉफिट बुक कर रखा है एंड आपको मैं ऑर्डर बुक भी दिखाता हूं। एंड इसके लिए हमने जो ट्रेड लिया था फ्रेंड्स, उसको हमने TELEGRAM CHANNEL पे भी शेयर किया था। तो मैं आपको टेलीग्राम भी खोल के दिखा दूंगा कि हमारी मार्केट ओपनिंग से पहले क्या साइकोलॉजी थी एंड हमने क्या ट्रेड लिया था। इस, इस ऑर्डर बुक का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड उसे आप देख सकते हैं कि हमने, अ, किस टाइम पे ऑर्डर पंच किया था एंड हम कब। तो सबसे पहले मैं बता दूं फ्रेंड्स कि हमने जो है ना मॉर्निंग में एक ट्रेड लिया था जिसपे हमें थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का सी लिया था, जिसपे हमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ है। दूसरा हमने थर्टी एट थाउजेंड फोर हंड्रेड का जस्ट थोड़ी देर पहले पी लिया था। इसका एक्चुअली मैंने लाइव ट्रेड भी जो है ना वो रिकॉर्ड किया, बट उसमें ना वॉइस नहीं है अनफॉर्चुनेटली, मैं मतलब वॉइस रिकॉर्ड नहीं हुआ तो माइक ऑफ रह गया था, इसलिए वो वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो गया, but extremely sorry for that. But ये ट्रेड जो है ना हमने मोबाइल से लिया था और इसके पीछे ना एक बहुत बड़ी साइकोलॉजी थी। मैं आपको चलो आपको साइकोलॉजी बताता हूँ कि हमने ये ट्रेड कैसे लिया था और उसके पीछे की क्या साइकोलॉजी थी। सबसे पहले मेरा ऑर्डर बुक देखिए, ऑर्डर बुक का टाइमिंग देखिए 9:21 एंड 9:26। यहाँ पे हमने दो ट्रेंच बाय किए हैं थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के सीई के, 50 क्वांटिटी और 100 क्वांटिटी है ना। प्राइस है 460 एंड 440। सबसे पहले इसका जो है ना बैकग्राउंड देखिए, बैकग्राउंड में बताता हूँ। मैं आज मॉर्निंग में अपने TELEGRAM CHANNEL पे एक मैसेज किया, टुडे का मैसेज है, good morning everyone, market opening gap down, although market travel a lot from top and yesterday was 30 minute, last, last 30 minute, uh, short covering was visible. Shorting market at 9:15 to 9:30 will having more risk, less reward. Will wait for price action to confirm trend or wait for pullback for fresh short. Market will be volatile, will trade with reduced quantity, have a profitable day. तो इससे एक चीज कंफर्म था कि फ्रेंड्स मार्केट जो अगर आप ये देखेंगे ना तो मार्केट जो है हमें शॉर्ट नहीं करना है 9:15 से 9:30 तक, ठीक है। ये मैंने क्लियरली बोल दिया था। मार्केट ओपन कहाँ हुआ फ्रेंड्स? मार्केट ओपन हुआ, मैं आपको दिखाता हूँ। मार्केट ओपन हुआ, आ, यहाँ पे, प्री मार्केट ओपन हुआ nine thirty eight thousand one twenty two पे, और पहले ही 5 मिनट में ना मार्केट देखिएगा ट्रेवल कर, कितना ट्रेवल किया मार्केट। चलिए मैं इसको इधर कर देता हूँ। मार्केट कितना ट्रेवल किया, तो यहाँ पे कल मार्केट की क्लोजिंग हुई थी, पहले ही 5 मिनट में मार्केट ना जो है ना छह साढ़े छह सौ पॉइंट ट्रेवल कर चुका था। छह साढ़े छह सौ पॉइंट ना फ्रेंड्स दिन भर का मतलब मूवमेंट होता है, ये पहले 5 मिनट में ट्रेवल कर चुका था। अब हमने यहाँ पे कॉल का पोजीशन क्यों लिया उसके पीछे की मैं साइकोलॉजी बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले तो मैं आपको प्रीवियस जो है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे ले चलता हूँ। मार्केट ना सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मैंने ड्रॉ कर रखा है। मार्केट ना इस लेवल पे दो बार पहले से सपोर्ट ले चुका है। मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, मार्केट ये भी ओपनिंग कैंडल है, मार्केट ओपन हुआ एंड वापस से काफी ऊपर गया। मार्केट दोबारा फिर से इसी कैंडल पे ओपन हुआ, तीसरी फिर से ओपन ऊपर गया। तो मार्केट का हाई प्रोबेबिलिटी थी कि मार्केट इस रेंज में अगर ओपन होता है तो वापस से ऊपर जा सकता है। तो ये तो आवरली चार्ट का कैंडल है, मैं पाँच मिनट पे देखता हूँ तो मार्केट इस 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 पे जो है इस जोन पे ओपन हुआ। यहाँ पे ना मार्केट सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था। तो मार्केट हमने जो फर्स्ट जो नाइन ट्वेंटी पे जो क्वांटिटी, नाइन ट्वेंटी वन पे जो क्वांटिटी ली, पचास क्वांटिटी बस ये देखने के लिए लिया, लिया था कि मार्केट अपने लेवल पे सपोर्ट कर रहा है नहीं कर रहा है। इसके बाद हमें इस पे लॉस भी हो रहा था, मतलब हमें यहाँ पे लॉस हुआ और मैंने नाइन ट्वेंटी सिक्स पे ना फोर्टी, फोर फोर्टी रुपीज पे लिया था, इससे कम ही प्राइस पे लिया था। तो ये ना फोर ट्वेंटी के आसपास भी गया था, मुझे चालीस पचास रुपए का लॉस भी हो रहा था इस ट्रेड पे, बट फिर भी मुझे पता था कि मार्केट यहाँ से घूमेगा, क्योंकि मार्केट ना फर्स्ट टाइम अपना एक मेजर सपोर्ट जो है आ, ये कर रहा था। प्लस थर्टी नाइन थाउजेंड का राउंड नंबर, थर्टी सेवन थाउजेंड का राउंड नंबर भी था, तो हमें लग रहा था कि मार्केट यहाँ से घूमेगा। तो इसके लिए मैंने फर्स्ट क्वांटिटी ली। एंड इस पे जब हमने अगर NIFTY का चार्ट दिखाऊं ना मैम, तो NIFTY थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रांग था, देख रहे हैं NIFTY का पहले मिनट का ही चार्ट दिखाऊं तो NIFTY दो तीन पांच मिनट में गिरा, उसके बाद एक ना काफी अच्छी पुल बैक कैंडल आई थी। उसके बाद वापस जब यहाँ पे आया तो 920 इस पुल बैक कैंडल पे की NIFTY को कैंडल को देखते हुए मैंने BANK NIFTY ट्रेड किया था, BANK NIFTY लिया था। वापस से नाइन, नाइन कितने पे, नाइन ट्वेंटी सिक्स पे मैंने जो लिया है, तो NIFTY पे ये ट्रेड ना कंफर्म कर रहा था। मार्केट नीचे आया, ऊपर गया, वापस नीचे आया, वापस ऊपर जा रहा था। तो नाइन ट्वेंटी सिक्स पे जो है हमने अपना BANK NIFTY पे अपना ट्रेड NIFTY के रेफरेंस में अपना ट्रेड जो है कंफर्म किया। BANK NIFTY पे मैं यूजुअली ट्रेड करता हूँ, तो नाइन ट्वेंटी सिक्स पे देखिए हमें यहाँ पे वापस से यहाँ पे भी ग्रीन कैंडल दिख रही थी। अब प्रॉब्लम अब ये था हमारा कि इसको होल्ड करना है या वेट करना है, तो हमने जस्ट इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा लिया था। अगर हम मार्केट हमें लॉस भी देता है तो सात आठ हजार दस हजार मैक्सिमम लॉस देता है, उससे ज्यादा लॉस नहीं देता। बट इसके अगेंस्ट में हमें रिस्क एंड रिवॉर्ड और हमारी साइकोलॉजी उससे मैच करी थी, जो हमारा ओपनिंग कमेंट्री था उसके अनुसार हमारी जो है साइकोलॉजी जो है मैच करी थी। मैंने 9:30 पे लिखा कि नो शॉर्टिंग प्लीज, एंड उसके बाद फर्दर 9:31 पे यहाँ पे एक सी बाय भी दिया था 37,700 जो मैंने बाय किया था। 443 पे यहाँ पे प्राइस दिखा रहा है और 440 के आसपास ही मैंने बाय किया था। तो जस्ट मैंने अपना बाय किया, उसके बाद ग्रुप पे भी दिया। एसएल प्रॉपरली बताया था, मार्केट का डे लो, डे लो 402 था एंड 394 का मैंने एसएल बताया था। अगले ही 6-7 मिनट में 490, 440 से 490 ट्रेवल कर चुका था और मैंने इसके क्लियरली बोला था SL at cost, no loss from here. अगर मार्केट यहाँ से नीचे आ रहा है तो अपने कॉस्ट पे एग्जिट करके निकल जाएंगे। मार्केट जब वापस ऊपर, मतलब जो हमारा सी का प्राइस ऊपर गया तो 529 पे मैंने पहला लॉट निकाला। एक्चुअली 529 पे मैं निकाल रहा था तब तो मैं 549 हो गया, तो मैं 549 में मेरा लॉट निकला है। सेकेंड लॉट मैंने 619 पे निकाला, थर्ड लॉट मैंने 694 पे निकाला। यहाँ ऑर्डर बुक देख सकते हैं हमारा 549, 519 एंड 694। अब इसका मैं आपको जो है ऑप्शन का चार्ट दिखाता हूँ। तो हमारी एंट्री और एग्जिट ना काफी शानदार हुई है फ्रेंड्स, है ना। एंड हमने यहाँ पे निकाल के ये जो है वहाँ से बैठ गए, ठीक है। दूसरे ट्रेड का मैं लॉजिक बताऊँगा। तो सबसे पहले मैं आपको चलिए इसका चार्ट दिखा देता हूँ, चार्ट दिखा जाता तो हाँ, 37,700 का सी है, हमने बाई किया था, हमारा एवरेज प्राइस 460 440 था, तो हमने जो बाई किया था वो इसी लेवल पे किया था 440 920 के कैंडल पे, और 460 इस कैंडल जब कैंडल ग्रीन बनने लगी तब हमने बाय किया था 440 के आसपास। और हमने लास्ट जो हमने ट्रेंच एग्जिट किया है 694 काफी टॉप पे, तो हमें एक अच्छा मूवमेंट मिल गया था। हम जैसे जैसे मार्केट ऊपर जा रहा था, यहाँ पे जैसे ओपनिंग कैंडल था, यहाँ पे एक ट्रेंच एग्जिट किया, वापस यहाँ पे एक ट्रेंच एग्जिट किया, वापस यहाँ पे एक ट्रेंच एग्जिट किया, तो जैसे जैसे हमारा मार्केट ऊपर जा रहा जा रहा था हम लोग अपना एग्जिट कर रहे थे। अब जो सेकेंड ट्रेड है फ्रेंड्स ये वाला, ये मैं इस, इसका लॉजिक बता दूं कि मार्केट जो है अगर 15 मिनट चार्ट पे देखें तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन पे था कल के previous day previous day close पे, प्रीवियस डे लो, लो पे, एंड 5 मिनट का चार्ट देखें ना तो यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था। तो यहाँ पे एक बहुत ही ट्रिकी फैक्टर है फ्रेंड्स जानने का कि यहाँ पे जो मार्केट कंसोलिडेट कर रहा था, तो मैं इस जगह पे डिसाइडेड था कि मार्केट ऊपर जाएगा एंड हमें बाय करना है, ठीक है, क्योंकि मार्केट में अच्छा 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 खासा जो है अपसाइड मूवमेंट हुआ, मार्केट हॉल्ट किया और मार्केट ऊपर जा सकता है। तो NIFTY ना सबसे पहले ब्रेकआउट किया, मैं NIFTY को वॉच कर रहा था, एक्चुअली मैं यूजुअली वॉच करता रहता हूँ दोनों को, तो NIFTY ना काफी अच्छा ब्रेकआउट दिया, बट NIFTY ब्रेकआउट देने के बाद ना एक अगले ही मिनट में ना एक फॉल्स ब्रेकआउट का कैंडल बना दिया। तो वहां मुझे ना एक पी पी साइड ट्रेड लेने का मौका मिल गया। मार्केट ने यहाँ पे देखिए इसका ये यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था एंड मार्केट ना यहाँ पे ओपन हुआ और वापस से इसको पूरा ग्रीन कैंडल बना दिया, बट अगले ही मिनट में ना मार्केट फॉल्स ब्रेकआउट देखे मार्केट नीचे आ गया और वहां पे क्लोज हो गया। तो नाइन टेन ट्वेंटी का ये ट्रेड है एंड हमारा नाइन टेन ट्वेंटी टू का जो है ऑर्डर बुक है। जैसे ही मार्केट नीचे आ रहा था तो हमें लग गया कि जो है आ, ये फॉल्स ब्रेकआउट होगा और हमने BANK NIFTY पे ये ट्रेड लिया था NIFTY के रेफरेंस में, अगेन NIFTY के रेफरेंस में नाइन टेन ट्वेंटी टू पे यहाँ पे ट्रेड लिया और हम जो एग्जिट हो गए काफी अर्ली एग्जिट हो गए हमें, हम लोग यहाँ पे एग्जिट हो गए फ्रेंड्स। अगर मैं आपको ऑर्डर बुक दिखाऊं तो टेन थर्टी टू पे एग्जिट हो गया। एक्चुअली मैं उस समय लाइव वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, तो ये जो पुल बैक्स थे ना उसमें मैं एग्जिट हो गया, क्योंकि मतलब लाइव वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे तो मुझे पोजीशन भी मैनेज करना मतलब थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा था, तो इसलिए मैं यहाँ पे एग्जिट हो गया। तो टोटली यहाँ पे भी मुझे फाइव थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट मिला। तो इसके लिए जो हमने कैपिटल यूज किया है फ्रेंड्स, फाइव थाउजेंड का यहाँ प्रॉफिट मिला। इसके लिए जो हमने कैपिटल यूज किया है वो यूज किया है सिक्सटी सेवन थाउजेंड मैक्सिमम यूज किया है। नाइन्टी सिक्स थाउजेंड हमारे अकाउंट में था, तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड के कैपिटल यूज पे हमें जो प्रॉफिट मिला है वो काफी अच्छा है, थर्टी थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट है। इस प्रॉफिट को हम लोग अभी तत्काल इंजॉय कर रहे हैं, मार्केट में कूल डाउन होने देते हैं। जैसा कि देखिए हमने एक ट्रेंच, ये एक ट्रेंच ले लिया, उसके बाद मार्केट वापस से हमारे कॉस्ट प्राइस पे आ गया, तो हमें बार बार जो है मार्केट को रिटर्न नहीं देना है। एक ट्रेंच लिया, दूसरा ट्रेंच हमने जो है शॉर्ट साइड का लिया, जो पी पी का ट्रेड लिया। अब हम वेट कर रहे हैं प्रॉपर प्राइस एक्शन का। मार्केट जिधर भी थोड़ा सा प्राइस एक्शन बना के थोड़ा कंसोलिडेट करके जिधर भी ब्रेकआउट देगा हम लोग उस तरफ मूव करेंगे। जैसा होगा टेलीग्राम पे अपडेट करेंगे फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया बट साइकोलॉजी समझना बहुत जरूरी है फ्रेंड्स। हमारे TELEGRAM CHANNEL पे है वो लोग भी जो है रीजन पूछते हैं तो मैं रीजन बताने की कोशिश करता हूँ। LIVE TRADING में लाइव मैं पोजीशन साइज कैसे मैनेज करता हूँ वो मैं आपको ऑलरेडी दिखाता रहता हूँ। बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए।